Hello everyone, how are you all? कैसे हो? ठीक हो? एंजॉय कर रहे हो? पढ़ाई कर रहे हो ना? ठीक है, आज हम लास्ट टॉपिक करने वाले हैं chapter-2 का, which is democratization in CIS. CIS and democratization in CIS. देखो हम लोग इस बारे में तो बात कर चुके हैं, देखो टॉपिक का नाम लिखा हुआ है ना ऑलरेडी। ये chapter कौन सा चल रहा है? End of bipolarity. This is the last video इसकी। अच्छा ठीक है, आपको पिछली वीडियोस अगर आप देख रहे हो ना, और अगर आप ये लास्ट वीडियो देखने वाले हो, ऐसा कोई क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएगा जो आपको लगेगा कि यार ये तो मैंने पढ़ा हुआ ही नहीं है। You will be able to frame the question, frame, frame the answers. Question तो नहीं फ्रेम करोगे, आंसर्स फ्रेम करोगे ना। आंसर्स तुम बहुत आसानी से फ्रेम कर दोगे क्योंकि, क्योंकि तुम्हारे कॉन्सेप्ट्स तो क्लियर हैं। ठीक है, चलो जल्दी से। अब हमने यार देखो, पहली बात तो ना जो वेरी फर्स्ट वीडियो है chapter-2 की, which is end of bipolarity की डिसइंटीग्रेशन ऑफ सोवियत यूनियन, तुम लोग को वो देखनी चाहिए, तभी तुम्हें ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, क्योंकि ये और वो वीडियो लिंक्ड है। ठीक है, मैंने वहां बताया था कि मैं CIS के बारे में इंडिविजुअली भी बात करूंगी। क्यों करूंगी? क्योंकि आपके सिलेबस में स्पेसिफिकली एडिशनली मेंशन्ड है CIS and democratization in CIS। ठीक है, इसको तो हमें थोड़ा सा वाइड में पढ़ना ही पड़ेगा, हमें हर चीज मगअप नहीं करनी है, we don't have to ratify things. ठीक है, चलो, CIS stands for Commonwealth of Independent States. अच्छा इधर देख लो एक बार, आप सबको याद है ना मैंने क्या बताया था आप लोगों को? अच्छा ठीक है, ध्यान से देखना। 1991 में डिसइंटीग्रेशन हो गया था ना ऑफ सोवियत यूनियन। अच्छा कौन सी थ्री कंट्रीज थी, मुझे तो याद ही नहीं आ रही, आपको याद है कौन सी थ्री कंट्रीज थी? अच्छा ठीक है, वो कंट्रीज थी रशिया, बेलारूस एंड यूक्रेन। पिछली वीडियो में तो मैंने आपको ओपन एंडेड छोड़ दिया था, क्वेश्चन एक छोड़ दिया था कि फाउंडिंग मेंबर्स कौन सी थी, वो 12 कंट्रीज फाउंडिंग मेंबर्स थी शायद से, हाँ नहीं। अच्छा चलो देखते हैं, क्लैरिटी अब आएगी इस पे। ठीक है, रशिया, बेलारूस और यूक्रेन थी फाउंडिंग मेंबर्स। इन लोगों ने कब, इन लोगों ने बोला था communist party does not exist, communist party gets disbanded, Soviet Union is no more. याद है ये बात, हमने पढ़ा था ना। इन्होंने डिक्लेयर कर दिया था कि अब सोवियत यूनियन एग्जिस्ट ही नहीं करता, Soviet Union, Soviet Union exist नहीं करता, विच मीन्स यूएसएसआर की जो 15 कंट्रीज है वो अलग-अलग इंडिविजुअली स्टैंड कर सकती हैं। और उसने क्या बोला था, उसने एक बात ये भी बोली थी कि कम्युनिस्ट पार्टी अब नहीं फॉलो होगी, कम्युनिस्ट पार्टी नाम की चीज़ नहीं एग्जिस्ट करेगी। अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम करने वाले हैं डिसइंटीग्रेशन ऑफ सोवियत यूनियन, अब हम इंडिविजुअली स्टैंड करेंगे।
इसमें एक Commonwealth of Independent States लाया गया। क्यों लाया गया? क्योंकि ऐसा ना हो कि हम कंट्रीज अलग हो रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि हम बात नहीं करेंगे, हमारे बीच में राइवलरी है, हम रहेंगे साथ, हम ट्रेड के बारे में, इकोनॉमी के बारे में, पॉलिटिकल रिफॉर्म्स के बारे में, फाइनेंस के बारे में, लॉ मेकिंग के बारे में, हर चीज़ के बारे में हम बैठाएंगे मीटिंग, हम उसके बारे में बात भी करेंगे। हम अलग हो गए बट हम अंदर से तो एक ही रहेंगे ना, ठीक है। चलो ठीक है, अब कभी भी क्वेश्चन आए ना थ्री फाउंडिंग मेंबर्स का, तो Russia, Belarus and Ukraine. And if you go about it by searching more, Belarus is the headquarters of CIS, ठीक है। One two three. On eighth of December, guys remember this, eighth of December 1991 को ये फाउंड हुआ था CIS। किसने, किसने फाउंड किया था? थ्री फाउंडिंग मेंबर्स। एक मजे की बात बताऊं, इतने मजे की बात भी नहीं है वैसे, पर यार जो यूक्रेन है ना, Ukraine is just the de facto member of it. कोई ये वैसे मेंबर नहीं है, फुल टाइम मेंबर्स जो होते हैं ना कि हाँ हम पार्टिसिपेट करेंगे, फाउंडिंग मेंबर्स में इसका नाम तो है बट ये फुल टाइम मेंबर नहीं है, ये सिर्फ एक ये डी फैक्टो मेंबर है, बाय दी एसोसिएट मेंबर भी बोल सकते हैं इसको, by the way of name of de associate, but ये फुल टाइम मेंबर नहीं है। चलो उसके बारे में तो हम पढ़ लेंगे। अब क्या हुआ, चलो एक बार मैप देख लेते हैं before we go on to read this. ये ठीक है, रशिया है, ये क्लैरिटी है हम लोग को, हाँ कि ना, है ना? ठीक है, ये हमने पढ़ लिया था। रशिया ये रहा, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, टर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान, ठीक है। रशिया मेंबर था, मैप से समझा रही हूँ आपको, याद रह जाएगी ये बात, ठीक है। कजाकिस्तान मेंबर था, उज्बेकिस्तान। अब इन कंट्रीज ने पता है कब ज्वाइन किया था, ये नोट कर लो यार आराम से, इन्होंने ज्वाइन किया था, ये डेट एक बार यार याद रखना, ठीक है। ऑन एट्थ ऑफ दिसंबर को फाउंडिंग मेंबर्स ने ज्वाइन किया था, ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को 1991 अदर कंट्रीज। अब अदर कंट्रीज सिंस उन लोगों ने एट दिसंबर को वो लोग CIS लाए थे, उन्हें फाउंडिंग मेंबर्स बोलते हैं, उन सिर्फ थ्री कंट्रीज को, रशिया, बेलारूस, यूक्रेन, ठीक है, ये बात याद रखना। 1991 ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को अदर कंट्रीज, ये अदर कंट्रीज कौन है, चलो देखते हैं। रशिया तो फाउंडिंग मेंबर हो गई, ये तो हम बात कर ही चुके हैं, ठीक है। कजाकिस्तान अदर कंट्रीज में से, ठीक है, चलो काउंट करते हैं, वन टू, उज्बेकिस्तान थ्री, किर्गिस्तान भी थी फोर, ठीक है, ताजिकिस्तान फाइव, काउंट करते रहना मेरे साथ साथ, ठीक है।
चलो ठीक है, Turkmenistan, Turkmenistan full time member नहीं है, ये भी एक एसोसिएट मेंबर है, इसको हम काउंट नहीं कर सकते, ठीक है। इस पे हम लगा देते हैं एक स्टार। अब ये, अब हमने कौन कौन सी दो कंट्रीज पढ़ी हैं? यूक्रेन और टर्कमेनिस्तान, जो कि फुल टाइम मेंबर्स नहीं हैं। ये कौन सी पार्ट टाइम मेंबर्स बोल सकते हो या एसोसिएट मेंबर्स बोल सकते हो, टर्कमेनिस्तान, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। चलो ठीक है, अब मैं नेक्स्ट बताऊं, Azerbaijan, yes, fifth, sixth, sixth number हो गया इसका, ठीक है। आर्मेनिया सेवेंथ, यस। जॉर्जिया की बात सुन लो, चलो जॉर्जिया को हम मैं काउंट नहीं कर रही, क्यों नहीं कर रहे बताओ काउंट? जॉर्जिया इनिशियली था, ठीक है, जॉर्जिया ने ज्वाइन किया था 2003 में, Georgia joined, but Georgia left in the year 2009। कुछ रशिया का उसके साथ कॉम्प्लिकेशंस हो गए थे, therefore Georgia just gave up. तो हम जॉर्जिया को काउंट नहीं करेंगे, इसके ऊपर स्टार बना देते हैं, ठीक है। यूक्रेन, यूक्रेन मैंने आपको बता दिया ये बात, तो यूक्रेन को काउंट नहीं करेंगे क्योंकि वो फुल टाइम मेंबर नहीं था, ठीक है, इसके ऊपर स्टार बना देते हैं। मोल्डोवा एक, देखो मोल्डोवा इन डायरेक्ट कनेक्शन तो रशिया से नहीं है, डायरेक्ट बॉर्डर शेयर नहीं करती है, but Moldova was one of the countries of CIS, ठीक है, ये बात ध्यान रखना, इसको 8 बोलते हैं। बेलारूस था, बेलारूस तो फाउंडिंग था, 9। लित, अब ठीक है, ये तीनों कंट्रीज मुझे बताओ इनको क्या बोलते हैं? बाल्टिक सी एरी, तो इन्हें क्या बोलते हैं? बाल्टिक कंट्रीज, ठीक है, बाल्टिक कंट्रीज। इन्होंने तो साफ मना कर दिया था क्योंकि डिस्क्रिप्शन पे था ना, करना चाहो तो कर लो, नहीं करना चाहो मत करो। तो उसने क्या बोला, बाल्टिक कंट्रीज कि हम नहीं करने वाले हैं, ठीक है, ये बात यहीं खत्म हो गई। तो कितनी मेंबर कंट्रीज हो गई? 9 मेंबर कंट्रीज, ठीक है, 9 मेंबर तो कंट्रीज हो गई और 2 क्या हो गई? Part time members, associate members, de facto members. De facto मतलब होता है बाय द वेरी फैक्ट, मतलब कि वो लोग कभी पार्टिसिपेट कर लेते हैं, बट ये नहीं है कि वो लोग हर चीज़ से अबाइड करें, ठीक है। फिर एक कंट्री जॉर्जिया कौन सी थी? जॉर्जिया ने कहा था मैंने छोड़ दिया है, मुझे नहीं रहना इसमें, मेरे ऊपर लड़ाई हो गई है, 2009 में छोड़ दिया है। बाल्टिक कंट्रीज जो ये थी, इन, इन तीनों ने भी पार्टिसिपेट नहीं किया, इन दोनों ने तो शुरू से ही पार्टिसिपेट नहीं किया, ठीक है। इन्हें बाल्टिक कंट्रीज क्यों बोलते हो? कि यहाँ पे बाल्टिक सी है। ये क्लैरिटी हुई है? चलो ठीक है, इनको वर्ड्स में पढ़ लेते हैं हम। CIS के मेंबर स्टेट्स में आर्मेनिया है, अजरबैजान भी है, बेलारूस है, कजाकिस्तान भी है, किर्गिस्तान भी है, मोल्डोवा मैंने आपको बताया ना, मोल्डोवा भी है, रशिया भी है, ताजिकिस्तान भी है, उज्बेकिस्तान भी है, टर्कमेनिस्तान फुल टाइम मेंबर नहीं है, यूक्रेन भी फुल टाइम मेंबर नहीं है, ठीक है। चलो, Commonwealth of Independent States is a regional organisation established on 8 दिसंबर 1991, जो हम पढ़ चुके हैं उसी को इसने लिखा हुआ है, by Russia, Belarus and Ukraine, ठीक है। हेडक्वार्टर्स का है बेलारूस में है। और मैं पता है, अगर तुम देखो कहीं ऐसे मेंशन नहीं किया हुआ है बेलारूस का हेडक्वार्टर फॉर इंस्टेंस, मतलब CIS का हेडक्वार्टर्स बेलारूस में है, कहीं मेंशन नहीं है। अगर आप ये बात मेंशन करके आ रहे हो ना, तो this is a plus point for you, which means you have little bit of more knowledge than others, ठीक है। तो ये बात लिख सकते हो यार, ये मुश्किल थोड़ी है ये लर्न करना। अच्छा ठीक है, मैं इसको नहीं देख रही, पहले हम वैसे रिवाइज करेंगे। Armenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Moldova, Uzbekistan, कितने हो गई? 6 कंट्रीज। और बाकी कौन सी कंट्रीज थी? रशिया, टर्कमेनिस्तान तो था नहीं, रशिया, बेलारूस, यूक्रेन, ठीक है, 9 कंट्रीज हो गई हैं। हमने कोई एक मिस कर दिया है, विच इज मोल्डोवा, क्योंकि 9 कंट्रीज हम कौन सी काउंट कर रहे हैं, ऐसे याद कर सकते हो। देखो ए स्क्वायर मैंने ऐसे याद किया है, के स्क्वायर, टी का 1 है क्योंकि टर्कमेनिस्तान नहीं है, ठीक है, फिर मोल्डोवा है और T M U, A square K square T M U, which is Armenia, Azerbaijan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Turkmenistan नहीं है तो कौन सा है? टर्कमेन ताजिकिस्तान है, ठीक है, ताजिकिस्तान है, फिर मोल्डोवा है, उज्बेकिस्तान है। 1 2 3 4 5 6 7, और दो तो हम फाउंडिंग है ना, रशिया, बेलारूस। अब ये बात याद रहेगी, देखो इसमें ये लिखा है ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को इन्होंने किया था, जो मैंने आपको बताया। The CIS aims to promote the coordination of its members in the realm of, अब ये से याद रखना, F L S T, finance, L for law making, ऐसे याद रखना, F L S T finance, ठीक है, देखो फाइनेंस, देखो finance, L for law making, T S for security and T for trade. F L S T finance, law making, S for security, T for trade, ठीक है। एंड टू सपोर्ट कोऑपरेशन, आपस में कोऑपरेट करेंगे ना, अलग तो हो गए हैं बट वैसे तो अलग नहीं हुए हैं ना, उनका कहने का मतलब यही था। On democratization and cross border crime, उनको पता है क्या लगता था, अगर किसी एक कंट्री में क्राइम हो रहा है या कोई ऐसी गलत चीज़ हो रही है, इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हें हमारा सपोर्ट नहीं मिलेगा, 100% हमारा सपोर्ट मिलेगा, ठीक है। प्रिवेंशन की कोई भी कंट्री में कोई भी क्राइम ना हो, फॉर इंस्टेंस कोई भी ऐसी मुस्लिम कंट्री या फिर कोई भी कंट्री ऐसे ताजिकिस्तान, कजाकिस्तान, इनमें कोई भी अगर वॉर करना चाहेगा तो हम तुम्हारे सपोर्ट में खड़े हैं। इसके लिए CIS चार्टर साइन हुआ था, अभी मैं बताती हूँ। It also participated in UN peace keeping forces, ठीक है। कोऑपरेशन और Democratization मतलब अभी अभी तो ये कम्युनिस्ट नेशंस थे ना, अभी डेमोक्रेटाइज हो रहे हैं, मतलब ये डेमोक्रेसी अडॉप्ट करने वाले हैं। इतना आसान तो नहीं होने वाला है कि हाँ एक ही टाइम पे डेमोक्रेसी अडॉप्ट हो जाएगी, थोड़ा सा टाइम तो लगेगा ना। तो इसमें यही बात की है कि एक दूसरे को ये लोग कोऑपरेट करेंगे, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। मूविंग ऑन, अच्छा ठीक है, एक क्लैरिटी और देना चाहती हूँ कि ना यार देखो, जो Democratization की बात ये हो रही थी कि थोड़ा सा ट्रांजिशन पीरियड था, मतलब फॉर इंस्टेंस अभी तो वो अथॉरिटेरियन लीडर था वहाँ पे, अब वो किसी और गवर्नमेंट को लाना चाहते थे, इतने टाइम से किसी और का रूल था वहाँ पे, इतनी आसानी से तुम जितना आसानी से सोच रहे हो इतने आसानी से ट्रांजिशन पीरियड उनका रहा नहीं, ठीक है। और क्रॉस बॉर्डर क्राइम्स में ये लोग थोड़ा सा मैनेज करेंगे एक दूसरे को, का मतलब पता है क्या था, अब उन्होंने कहा कि हाँ कम्युनिस्ट, कम्युनिज्म से हम कैपिटलिस्ट ओवरनाइट तो बन नहीं जाएँगे, ठीक है। बहुत सारे ग्रुप्स थे जो कि ना फाइट करते थे, बहुत ज़्यादा लड़ना चाहते थे, वो लोग अपोज करते थे यार इस चीज़ को कि नहीं जो अभी चल रहा है वैसे रहना चाहिए, कुछ भी ले आओ न्यू चेंजेस को लोग अपोज तो करते ही हैं। तो ऐसे क्राइम्स होने लग गए थे बहुत ज़्यादा। तो इस क्रॉस बॉर्डर क्राइम का मतलब यही है कि वो लोग इस चीज़ में ध्यान रखेंगे कि वो एक दूसरे को सपोर्ट करें, ठीक है। अब Democratization का इन CIS कैसे हुआ? The post Soviet political regimes, regimes post Soviet कौन सा हुआ? 1991 के बाद, ठीक है। Political regimes with exception of Baltic states, Baltic states ने तो साफ साफ मना ही कर दिया था ना कि हम तो पार्टिसिपेट ही नहीं करेंगे, are termed as hybrid regimes. Hybrid regimes क्या होती हैं आपको याद है? मैंने आपको एक बात बताई थी, जो ये, ये वाली कंट्रीज थी ना, देखो ये तो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स थी, कुछ ये ईस्टर्न यूरोपियन की कंट्रीज जो थी, ईस्ट यूरोप की कंट्रीज, इन लोगों ने जाके ना यूरोप वो नाटो फोर्सेस ज्वाइन कर ली थी, हमने पढ़ा था ना, जो इन्होंने नाटो फोर्सेस ज्वाइन करी थी ना, ये लोग ना तो वहाँ के रह गए थे ना यहाँ के रह गए थे। ये हाइब्रिड, हाइब्रिड मतलब mix of two, mixture of two हो गए थे, कैपिटलिस्ट भी थे, कम्युनिस्ट टाइप के भी बन गए थे। A hybrid regime is a mix type of political regime. कुछ लोग तो कम्युनिज्म को फॉलो कर रहे हैं, तो कुछ लोग हैं जो कि कम्युनिज्म नहीं कैपिटलिस्ट फॉलो कर रहे हैं। That is often created as a result of incomplete transition. मतलब क्या होता है कि complete transition from communist to capitalist हुई ही नहीं है। From an authoritarian regime, regime मैंने अभी आपको बताया, to a democratic ones and can simultaneously hold political repressions and regular elections. अब लोग चाहते थे अब हम डेमोक्रेसी बन गए हैं भाई, हमारा जो भी करो हमारा लीडर इलेक्टेड होना चाहिए जो कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन से होना चाहिए, नहीं तो कई जगह क्या था ऐसे लोगों को ना दबा देते, रिप्रेस कर देते, पॉलिटिकल रिप्रेशन बहुत थे, ठीक है। क्यों? क्योंकि हर इंसान की तो बात फॉलो नहीं हो सकती है ना।
The citizens in each of these countries were bound by the frustration. Frustration हो गई थी लोगों को, डिसएग्रीमेंट था, ये चाहिए वो चाहिए, stemming from fraudulent general elections. अब fraudulent general elections का मतलब देखो यहाँ पे, इसका मतलब ये था जो एक लीडर है भाई साहब जी 20 साल से रूल कर रहे हैं, 30 साल से रूल कर रहे हैं, ठीक है, इनका इतने इतने साल से रूल कर रहे हैं, चलो ठीक है, कहने को तो इलेक्शंस हो रहे हैं, सब करप्टेड इलेक्शंस, जो वोट देने जा रहा है सबको ये तो धमकी दी जा रही है तुम वोट दो, नहीं तो जो रिजल्ट्स आ रहे हैं वो रिजल्ट्स इनके फेवर में आ रहे हैं जो बहुत टाइम से रूल कर रहा है, तो ये फ्री और फेयर इलेक्शंस हुए? ऑफ कोर्स नॉट, हुए ही नहीं है फ्री और fair elections. Actions of civil disobedience following the announcement of elections. Civil disobedience क्या होती है? जो नॉर्मल लोग प्रोटेस्ट करते हैं, डिसोबीडियंस मतलब डिस्टर्बेंस हो गई थी वहां पर, ठीक है। After the announcement of election results, मैंने कहा था ना इलेक्शन रिजल्ट्स इनके फेवर में कर देते हैं, were accompanied by demands for essential changes in the existing, उनको वो कहते थे कि जो अभी एग्जिस्टिंग रूल है उसमें चेंजेस आने चाहिए। इसका कहने का मतलब पॉलिटिकल चेंजेस यही है। स्यूडो डेमोक्रेटिक, स्यूडो मतलब false, that only appears to be true but actually false थी ये डेमोक्रेटिज्म। डेमोक्रेटिज्म डेमोक्रेसिज्म क्या होता है? डेमोक्रेसी होता है, डेमोक्रेसी, पॉलिटिकल रेजीम्स, ठीक है। क्या इसके बारे में और पढ़ते हैं। देखो मैं इन रेवोल्यूशंस के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करूंगी, मैं नहीं कहूँगी तुम इसको याद करो क्योंकि ये बहुत ही एक्सट्रीम केस है, ठीक है, बट तुम्हें थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए, कुछ दिमाग में रह जाए तो लिखाना अगर क्वेश्चन आए तो। रोज़ रेवोल्यूशन पढ़ो, जॉर्जिया में हुआ था। जॉर्जिया तो देखो एक इंपॉर्टेंट था क्योंकि 2003 पार में आया था, ये मैंने बताया था ना, 2009 में स्टेप डाउन कर गया था, कुछ लड़ाई हो गई थी, वो क्या हुआ था वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जानना, बट एक टाइम पे वो पार्ट था। ट्यूलिप रेवोल्यूशन हुआ था किर्गिस्तान में, ऑरेंज रेवोल्यूशन यूक्रेन में हुआ था। ये ऑरेंज रेवोल्यूशन देख रहे हो सब, ये ना या तो फ्रूट्स के नाम थे या फिर कलर्स के नाम थे, अगर आप देखो तो रोज़ रेवोल्यूशन ये सब फ्लावर्स थे, कुछ वेजिटेबल्स के नाम रखे थे इन्होंने रेवोल्यूशंस के, कुछ कलर्स के नाम रखे थे। ये लोग सब ऐसे एक जुट कर एक ये दिखाना चाहते थे कि हम लोग की पार बहुत ऊंची है and we are one like this, ठीक है। माल्डोवा में हुआ था ट्विटर रेवोल्यूशन। ये सब याद करने की जरूरत नहीं है, just you can go through this once. And raise expectation for establishing liberal democracy. Liberal democracy of course, pseudo democracy तो चाहिए नहीं थी, एक लिबरल डेमोक्रेसी चाहिए थी in the post Soviet space despite a great number of hurdles. Problems तो इनको बहुत ज़्यादा आई थी, ठीक है।
ड्यूरिंग दिस एंटी गवर्नमेंट, ये सब प्रोटेस्ट्स कैसे थे? फ्री और फेयर elections नहीं होंगे तो प्रोटेस्ट तो गवर्नमेंट के अगेंस्ट ही करेंगे ना, ठीक है। Citizens demanded strict obedience, demonstration citizens demanded and to constitutional norms including respect for political and civic rights. हम लोग को फ्री एंड फेयर elections चाहिए, हमें राइट्स चाहिए अपने, हमें सिर्फ दिखाने के लिए डेमोक्रेसी नहीं चाहिए, हमें अपने सच में राइट्स चाहिए। And the organisation of free and open elections, यही मैंने आपको बताया, ठीक है। चलो ठीक है, अब क्या हुआ था? रोज रेवोल्यूशन जॉर्जिया में हुआ था। द रोज रेवोल्यूशन थोड़ा सा पढ़ रहे हैं इसके बारे में, ठीक है। Following the disputed 2009 elections led to the overthrow, overthrow coup भी होता है ना, ओवरथ्रो का मतलब ऑफ एडवर्ड शेवार्डनाज़े, ठीक है, and replacing him with Mikhail Saakashvili after new elections were held in March 2004, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसके बारे में पढ़ना, बट आपको पता होना चाहिए, नाम वाम याद करने की ज़रूरत नहीं है। ऑरेंज रेवोल्यूशन यूक्रेन में हुआ था, followed the dispute of second round of 2004 Ukrainian presidential election. एक कोई आ रहा था, दूसरा कोई स्टेप डाउन कर रहा था, यही था। चाहते क्या थे? डेमोक्रेसी चाहते थे, स्यूडो डेमोक्रेसी नहीं, फॉल्स डेमोक्रेसी नहीं चाहते थे। लीडिंग टू अनलमेंट, अनलमेंट मतलब जीरो हो जाना, null, nullify of the result and repeat of the round. Leader of the opposition Viktor Yushchenko was declared president, defeating Viktor. उसका ऑपोजिशन जीत गया था यार। ट्यूलिप रेवोल्यूशन किर्गिस्तान में हुआ था, ठीक है। The revolution Kyrgyzstan also sometimes called pink revolution भी बोलते थे इसको, was more violent than its predecessors and followed the disputed 2005 Kyrgyz parliament elections, ठीक है। जीन्स रेवोल्यूशन हुआ था, ग्रेप रेवोल्यूशन हुआ था मोल्डोवा में, मेलन रेवोल्यूशन भी हुआ था, वेलवेट रेवोल्यूशन आर्मेनिया में हुआ था। हल्के बहुत इनके नाम पता होने चाहिए, यू डोंट हैव टू। देखो ये देख रहे हो, ये पिंक रेवोल्यूशन देखो, ये, ये लोग पिंक फ्लैग्स यूज़ कर रहे थे। ऑरेंज रेवोल्यूशन भी था, ये तो CIS का लोगो है, ये, ये मेलन रेवोल्यूशन, ठीक है। तो यार this topic ends here only, ऐसा कुछ इसमें हुआ नहीं था, बहुत इजी टॉपिक था। आप इतना तो फ्रेम करके खुद भी लिख सकते हो जो जो मैंने आपको पढ़ाया, आपको एक क्लैरिटी मिल गई CIS के बारे में, ठीक है। Okay, I end this here only. Chapter 2 खत्म हो गया है बिल्कुल, ठीक है। चैप्टर 2 एंड्स, ठीक है। मैंने आई होप मैंने जस्टिस किया है इस चैप्टर के साथ। आप प्रीवियस वीडियोस देखो, कोई भी चीज़ आपको डाउटफुल नहीं रहेगी। कोई भी चीज़ डाउटफुल है, you can just come up and put it in the comment box, I will get back. मैं वो चैप वो टॉपिक दोबारा समझा सकती हूँ आपको। कोई भी क्लैरिफिकेशन चाहिए हो, 1 mark question, 2 mark question, 4 marks, 6 marks, सब कुछ आपकी ऐप में है, डाउनलोड करो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है। ये सब। And after this video, I'll come up with a video that shows Chapter one which is cold war era and chapter two के 15 15 best questions, it can be one mark, it can be two mark, उसमें मैं सब कुछ डिस्कस कर दूंगी जो कि इम्पोर्टेंट है, ठीक है। वैसे मैंने पूरा चैप्टर कंप्लीट कर दिया है, जो चैप्टर थ्री यूएस हेजेमनी के टॉपिक्स ऐड हुए हैं चैप्टर टू में वो सब भी कर दिए हैं। आप लोग जाके सारी वीडियोस देखो, ठीक है। Don't forget to like, share, comment, अपने फ्रेंड्स को भी बताओ if you find this video useful, and I will get back soon. See you, bye bye, take care.